मुआ जो करबला में उसी का एक मनजल दिखाता हूँ बहुत ही चोटा सा एक वाकया तुमको सुनाता हूँ हुआ जो करबला में उसी का एक मनजल दिखाता हूँ बहुत ही चोटा सा एक वाकया तुमको सुनाता हूँ बहुत ही चोटा सा एक वाकया तुमको सुनाता हूँ जनाबे हजरते हुरो हो गए इसलामों पर कुरूबां खुदा के दीन पर कुरूबां नभी के नाम पर कुरूबां फिर उसके बाद अपनी जान दी आनो मुहम्मद ने वाफा को एक नई पहचान दी आनो मुहम्मद ने वाफादारी का आईना बना जैनब का नजराना पुबूले बार गाहे रब हुआ जैनब का नजराना हुसेनी अज महिमत की हुई है आबुरु जैनब लुटा कर अपने घर को हो गई है सुरुखुरु जैनब लुटा कर अपने घर को हो गई है सुरुखुरु जैनब हसन का लाल जो दूला बना था खून में डूबा जनाबे हजरते का सिम का सहरा खून में डूबा अभी तो रंग भी हातों से मेंदी का न छूटा था जो कल दूलहन बनी थी आज वो ही हो गएई बेवा यह जब आलम ठखे में का अजब को राम उबर बर्पा था फकत नामें खुदा था साथ पाणी ठाना दाना था वो अकबर जिन को जैनब ने बड़े नाजों से पाला था वो अकबर जिनका हर अंदाज इमाता उजाला था गैरन की तरफ जब हम शबी है सैयद आली खुदा शाहिद रुखे दीने नभी पर छागई लाली लहु अकबर का जैनब ने मला जब अपने चेहरे पर लहु अकबर का जैनब ने मला जब अपने चेहरे पर तो एक खंजर सा चल कर रह गया मौला के सीने पर तो एक एक करके सब के सब के सब को रुबाद ने मला जह गया मौला के सीने पर रहे हक में किसी का इस तरह चलना नहीं आसा रहे हक में जनाबे हजरते आविदि के जो भी मार थे बेहद खड़े होते ही गिर जाते थे वो लाचार थे बेहद बहुत कम जोर थे फिर भी वो जनब से लगे कहने मुझे भी अब राजारन की मेरी फूपी दिला दीजे मैं अपनी जान पाए इपन हैदर पर फिदा कर दूं है मुझ पे भी मेरे बाबा का हक वो हक अदा कर दूं लईनों को मैं अपनी तेग के जाहर दिखाऊंगा लईनों को मैं अपनी तेग के जाहर दिखाऊंगा खुदा चाहेगा खुदा चाहेगा तो राहे खुदा में काम आऊंगा खुदा चाहेगा तो राहे खुदा में काम आऊंगा दिया शबीर को पेगाम आबिद जाके जैनब ने रजा आबिद भीरन की मांगते हैं क्या कहूं उनसे ये बातें सुनके जैनब की हुए शबीर अफसुरदा तबियत कुछ जरा संभली तो ये आबिद से फरमाया सुनो सज्ञाद मैं जो कह रहा हूँ गोर से सुन लो नसीहत के गोर पारे मेरे लखते जिगर चुन लो मैं सच कहता हूँ तुमसे है नभी शाहिद खुदा शाहिद अभी बीमार हो तुम और बहुत कमजोर हो आबिद भूई है बंद कुर्बानी की हर एक राह ऐसे में भूई है बंद कुर्बानी की हर एक राह ऐसे में नहीं जायज जहादे फी सबी लिल्ला हो ऐसे में नहीं जायज जहादे फी सबी लिल्ला हो ऐसे में नसीहत भी यही मेरी यही मेरी वसियत है अभी इस घर को जैनब और तुमारी ही जरूरत है तुम्हारे बाद नसले फात में मिट जाएगी आबिद अली के घर की वीरानी मुझे तड़ पाएगी आबिद यह जो भी हो रहा है कौन दुनिया को बताएगा यह तस्वीरे सितम की कौन लोगों को दिखाएगा तुम है मालूम है मजलूम मुसलिम की कहानी भी यहां देखा है तुमने खुन से महगा है पानी भी तुम्हारे सामने आनो मुहम्मद की शहादत है हमारे बाद हमारे बाद इस घर को तुम्हारी ही जरूरत है तुम्हें मालूम किस तरहां से आखिर को गए बाजू बताओगे तुम्ही कैसे कटे अब बास के बाजू सुनेंगे लोग तुमसे अकबर जाबाजी की बातें सुनाओगे तुम्ही ये करबला की दुख भरी बातें तुम्ही कासिम की रुदा दे शहादत भी सुनाओगे तुम ही दुनिया को एहले बैत की हालत बताओगे सुनाओगे तुम ही मजलूमियत की दासितां आबिद मुखालिफ है अभी अपने जमीनों आसमां आबिद मुखालिफ है अभी अपने जमीनों आसमां आबिद नहोगे तुम तो असगर की शहादत राएगा होगी भला कैसे ये सचाई जमाने पर आया होगी भला कैसे ये सचाई जमाने पर आया होगी भला कैसे ये सचाई जमाने पर आया होगी बताओगे तुम ही सब को लुटा है काफला कैसे रहा जारी सितम और जार का ये सिलसिला कैसे भूई है बेरिदा कैसे अलिजादी नभीजादी तुम ही काटोगे जो बोई हैं हमने तुख में आजादी उठाना है तुम ही को बोज भी रुशदों हिदायत का तुम ही को हक अदा करना है ऐ आबिद शरीयत का हमारे बाद जिम्हेदारिया इस घर की हैं तुम पर तुम्हारे सामने है खुन में डूबा हुआ मनजल तुम्हारे सामने है खुन में डूबा हुआ मन्जर बताना तुम जमाने को जला कैसे ये का शाना बताना तुम जमाने को जला कैसे ये का शाना सुनाना एहले ही मा को मेरी जुर्ड का अफसाना ये बातें बाप की सज्जाद आखिर माने लेते हैं नहीं जो जानते थे आज तक वो जाने लेते हैं जनाबे हजरते शब्पीर अब मैदा में आते हैं अलिये मूर्तुजा की शान दुनिया को दिखाते हैं जिधर भी जाते हैं शब्पीर बिजली बन के जाते हैं कोई बाजू कलम करते हैं कोई सर उडाते हैं सदाए घैबु सुनकर सर को सजदे में जुकाते हैं यहां से सुर्खुर होकर नभी के पास जाते हैं यहां से सुर्खुर होकर नभी के पास जाते हैं ये हक है और इस हक पर मेरा इमान है कैसर खुदा के दीन पर शब्दीर का एहसान है कैसर कर दो खुदा कर दो खुदा पर शब्दीर कर दो खुदान है